अस्सलामुअलैकुम। खीमा किसको पसंद नहीं होता, मेरा तो फेवरेट है, आपका भी होगा। और सहरी में हम इसे अक्सर खाते हैं। तो आज आप लोगों के लिए बहुत ही आसान और सिंपल खीमे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसका नाम है tawa keema fry. झटपट बन जाता है, बनाना बहुत आसान है। सिंपल इंग्रेडिएंट्स यूज़ करके हम इसे बनाएंगे। Tawa keema बनाने के लिए हमें चाहिए 300 ग्राम खीमा, मटन या चिकन आपकी मर्जी। इसे हमें मैरिनेट करना है। अब तो देख लेते हैं इंग्रेडिएंट्स। इसमें डालिए 3 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, दही 3 टेबलस्पून, धनिया पाउडर 1 या 1.5 टीस्पून, थोड़ी सी हल्दी एक आधा टीस्पून, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, नमक 2 टीस्पून भर के फेम मैजिक मसाला। इसे बना के रख लें, सभी रेसिपीज बहुत ही मज़े की बनेंगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ये ना हो तो गरम मसाला पाउडर डाल दें, थोड़ा सा लेमन एक्सट्रैक्ट। मिक्स कर लें सभी इंग्रेडिएंट्स। खीमे के साथ सभी इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। इसे हम एक आधे घंटे के लिए रख देते हैं मैरिनेट होने के लिए। इस तरह से करने से खीमा टेस्टी भी बनता है और जल्दी भी गल जाता है, क्योंकि हम तवा यूज़ कर रहे हैं, इसीलिए इस तरह से मैरिनेशन ज़रूरी है गलने के लिए। खीमा तो हमारा मैरिनेट हो गया है। अब एक तवा ले लें और इसमें डालिए तेल 2 से 3 टेबलस्पून। हाई फ्लेम पर तेल अच्छे से गर्म कर लें। तेल गरम हो चुका है। एक बड़े साइज की बारीक कटी हुई प्याज डाल दें और इसे अच्छे से फ्राई कर लें। प्याज हमारी अच्छे से गोल्डन हो चुकी है। मैरिनेट किया हुआ खीमा इसमें डाल दें। अब डालने के बाद खीमे को अच्छे से भूनते जाइए तवे के ऊपर। फ्लेम को हाई पे रख के ही भूनिए। मैरिनेट करते वक्त सभी इंग्रेडिएंट्स हमने इसमें ऑलरेडी ऐड कर दिया है, इसीलिए हमें आसानी हो जाएगी, कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है अभी। ऐसे ही भूनते जाइए। खीमे के पीसेस बहुत छोटे होते हैं, इसीलिए आसानी से गल जाएंगे तवे के ऊपर भी। प्रेशर कुकर की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसे अच्छे से भूनने के बाद नेक्स्ट हम इसमें 3 से 4 टेबलस्पून टमाटो प्यूरी डाल देते हैं। ये ना हो तो एक बड़ा साइज़ का टमाटर या 2 मीडियम साइज़ के टमाटर को या तो पीस के डाल सकते हैं या छोटे पीसेस में कट करके डाल सकते हैं। चलिए इसे भी भून लें। अब 2 मिनट के लिए भूनिए हाई फ्लेम पर ही।
हाई फ्लेम पे इसे 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से भूनने के बाद इसे थोड़ा सा एडजस्ट कर लें, यानी इस तरह से बीच में रख लें। और लो फ्लेम पे अब हमें खीमा गलाना है। पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ऑलरेडी इसमें थोड़ा सी ग्रेवी बची है। आप चाहें अगर ये ड्राई हो गई है तो थोड़ा सा पानी डाल भी सकते हैं। अब लो फ्लेम पे इसके ऊपर एक लिड बंद कर दें और पकाते जाइए खीमा गलने तक। देखिए इसमें कितना पानी निकला है, खीमा हमारा गल चुका है। इसके लिए बस एक 10 मिनट ही लगेंगे। अब हमें इसे ड्राई करना है। अगर आपको खीमा थोड़ी सी ग्रेवी टाइप की पसंद है तो इसे ऐसे ही रख सकते हैं। अगर आपको ड्राई पसंद है तो थोड़ा सा इसे पका लें हाई फ्लेम पर ही। मैं इसे थोड़ा सा ड्राई कर रही हूँ। थोड़े से धनिया के पत्तों के साथ गार्निश कर लें, हरी मिर्च डाल दें। मज़ेदार tawa keema fry तो हमारा तैयार है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और इसे बनाना बहुत आसान है। इसे आप खिचड़ी के साथ खा सकते हैं, दाल चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ भी खा सकते हैं। ज़रूर ट्राई करें।
ऐसे ही बहुत सारे ज़बरदस्त रेसिपीज़ के लिए channel cook with fem subscribe कर लें। उसके पास जो बेल आइकॉन होता है वो प्रेस कर दें, ऑल भी सेलेक्ट कर लें और चैनल का लिंक अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें। अस्सलामुअलैकुम।